तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे पता है कि आप यार अपनी स्टडी को लेकर थोड़ा चिंतित हो और होना भी चाहिए, क्योंकि बहुत से लोग तो ऐसे हैं जिन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। और आप सभी को इतना तो पता ही है कि हमारी शिक्षा अच्छी होगी तो हम कभी भी पीछे नहीं हट सकते। हम शिक्षा से हर इंसान का मुंह बंद कर सकते हैं, ये तो आप सभी को पता ही है। तो चलिए, अब ये सब कुछ बातें तो भाई ज्ञान के अलग चलती रहती हैं। अब हम बात करेंगे अपने टॉपिक के ऊपर। इंग्लिश का एक टॉपिक ले लेते हैं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि यार आपको synonyms या मतलब वर्ड मीनिंग कैसे याद करने हैं। देखिए, इंटरनेट पे बहुत सारी टेक्निक मिल जाती हैं synonyms याद करने की। तो मैं बताता हूँ कि जो synonyms वर्ड मीनिंग होते हैं उन्हें याद करने के कुछ तरीके होते हैं, जैसे कि हम या तो वर्ड रूट या प्रीफिक्स या सफिक्स यूज याद कर लें। लेकिन आज हम उस तरीके से बात नहीं करेंगे, आज हम निमोनिक टेक्निक से बात करेंगे कि निमोनिक टेक्निक से हम किस तरीके से याद कर सकते हैं। तो हम आज सब उसी के बारे में बात करेंगे। और ये तरीका बेस्ट भी है क्योंकि ये हमारे दिमाग में छप जाता है कि जो भी कोई वर्ड हमें याद करना होता है हमारे दिमाग में छप जाता है, उसकी एक इमेज बन जाती है और वो हम कभी नहीं भूल पाते हैं। तो ये तरीका मुझे सबसे बेस्ट लगा। और मैंने जब तैयारी कर रहा हूँ, मैं भी आपको बताता हूँ, तो मैंने जब वर्ड मीनिंग्स याद करे थे तो मैं भी इसी तरीके से याद करता था। और आज भी जब भी मैं कोई वर्ड यूज़ करता हूँ तो मुझे तुरंत मेरे उस, उस वर्ड की जब मैंने याद करा था उसकी इमेज मेरे दिमाग में छप जाती है। तो ये तरीका बहुत अच्छा लगा मुझे, तो इसी के बारे में आज बात करेंगे और मैं आपको कुछ वर्ड आपको दिखाऊंगा। और ये पहला पार्ट है, इस पार्ट के बाद और भी पार्ट आएंगे इसके हमारे synonyms antonyms याद करने के, है ना। लेकिन फिलहाल ये पहला पार्ट है और इसमें हम कुछ वर्ड यूज़ कर लेंगे। कम से कम मैं मान लेता हूँ इसमें हम हम लगभग 25 से 30 या 50 के करीब हम वर्ड को कवर करेंगे और उसमें हम आराम से उसके बाद नेक्स्ट पार्ट आएगा। नेक्स्ट पार्ट करते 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 हम लगभग थाउजेंड से ऊपर या लगभग 1500 के समथिंग हम एक टारगेट मान के रख लेते हैं। मैं बिल्कुल एक्यूरेट नहीं बता रहा हूँ, तो इसमें हम इतने के करीब याद करके ही रहेंगे। इसके बाद हम antonyms, इडियम्स वगैरह और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस भी इस तरीके से इसकी सीरीज लाते रहेंगे। और आपका बिल्कुल इंग्लिश से बिल्कुल आपका टेंशन लेने की जरूरत नहीं है इंग्लिश की। और इंग्लिश के बारे में आपको बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ मैं देता रहूँगा। और आपने देखा ही होगा मैंने इस चैनल पर आपको इंग्लिश के बारे में और भी वीडियोज़ बना रखी हैं। धीरे धीरे आपके सारे डाउट्स क्लियर कराऊंगा और अभी आगे भी कुछ पार्ट लेके आता रहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सब <clears throat> तो सबसे पहला जो वर्ड है वो निकल के आता है हमारा ओबीस, यानी कि इसकी स्पेलिंग होगी O B E S E। इसका मतलब होता है बहुत मोटा या स्थूलकाय, इस तरीके से इसका मतलब होता है। लेकिन यहाँ पर बात ये आती है कि इसे याद कैसे करें। तो देखिए मैंने बताया आपको निमोनिक टेक्निक से हम याद करेंगे। तो अब अगर हम इसे ओ को अलग कर लें और बी ई एस ई को अलग कर लें तो हमारा क्या मतलब इसका बनेगा ओ भैंसे। अब एक बात बताओ हमें कि हम जब किसी मोटे इंसान को देखते हैं तो हम क्या कहते हैं, ओ भैंसे, ओ भैंसे, ओ भैंसे, इस तरह से कहते हैं ना। तो इसी से याद कर सकते हैं कि ओ को अलग कर लेंगे, इस टाइम पे हमारे दिमाग में तुरंत ये इमेज बन जाएगी और भैंसे को अलग कर लेंगे तो हमारा निकल के आएगा ओ भैंसे, जिसका मतलब होता है बहुत मोटा। तो मुझे नहीं लगता कि आप इसे भूल पाओगे, अब ये आराम से इसे आपको याद रहेगा।
अब देखिए इसके बाद एक वर्ड निकल के आता है इंसेप्शन। मूवी भी आई थी इंसेप्शन, तो इसका मतलब है हमारा शुरुआत में ही, यानी कि शुरुआत में भी अगर कोई चीज़ हो जाती है तो उसका मतलब होता है इंसेप्शन। इसकी स्पेलिंग होती है I N C E P T I O N, ठीक है। अब इसे याद करेंगे कैसे? अब देखिए आप कहीं पे अगर जाते हैं तो आपने देखा होगा जब किसी भी हॉस्पिटल में अगर आप जाते हैं या किसी भी होटल में अगर आप जाते हैं तो वहाँ पे एक चीज़ होती है रिसेप्शन। तो रिसेप्शन कहाँ पे होता है? रिसेप्शन सबसे शुरू में होता है। अब जब किसी भी, आप किसी भी जगह जाओगे तो सबसे शुरू में आपको रिसेप्शन मिलेगा, तो उस सब इसे से याद कर सकते हैं। इससे इसे मिलता जुलता वर्ड ही बनता है इंसेप्शन, रिसेप्शन। तो इसकी साउंड ऐसी ही आती है जैसे रिसेप्शन बोल रहे हैं। तो रिसेप्शन कहाँ पे होता है? शुरुआत में। तो इसी से याद रखेंगे इंसेप्शन का मतलब शुरुआत में, ठीक है। तो अगर अच्छा लग रहा है, अगर आपको ये समझ में आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अभी आगे भी बढ़ते हैं। अब देखिए इसके बाद आता है A double L A by L A. L A का मतलब क्या होता है? शांत। अब शांत इसे याद कैसे रखेंगे? अब एक बात सुनो, जब हम किसी छोटे बच्चे को जैसे रो रहा है, अब उसे हम छुपाएंगे, अगर हमसे कहेंगे कि भाई चुप हो जाओ तो हम कैसे करेंगे? अले ले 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 अले ले ले ऐसे करेंगे ना। तो <laughs> हम इसी से याद रख सकते हैं इसे कि हम किसी को शांत करने के लिए या चुप करने के लिए एल ए वर्ड का यूज़ करते हैं, है ना। अच्छा तो यार देखो ट्रिक है ये, ट्रिक तो हम कहीं से भी कुछ भी बना सकते हैं, तो इसे आप इसे थोड़ा सा पर्सनल मत लेना, कोई भी कुछ भी हो आगे जाके कुछ और भी वर्ड हम निकाल सकते हैं, है ना। तो आप इसे कोई पर्सनल मत लेना, ये तो ट्रिक है सिर्फ, तो ट्रिक तो हमारे किसी भी तरीके की बन सकती है। अब देखिए इसके बाद आता है हमारा petulant, P E T U L A N T. अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है चिड़चिड़ा। अगर हम चिड़चिड़ा अगर किसी को बोलना है या कुछ भी तो हम उसमें वहाँ पे पेटुलेंट का यूज़ करेंगे। लेकिन इसे याद कैसे करेंगे? अब देखिए इसे याद करने का तरीका आपको बता देता हूँ। अगर हम इसमें पी ई टी यू को अलग करें और एल ए एन टी को अलग करें तो क्या होगा? पेटू, पेटू हो गया, और एंट, ए एन टी आंट, यानी आंटी। अगर हम किसी मोटी आंटी को हम कुछ कहेंगे ऐसे पेटू आंटी कहेंगे तो क्या होगा? वो चिड़चिड़ापन आ जाएगा ना उसमें। तो उसे हम इसलिए इसी से याद कर सकते हैं कि पेटू आंटी, है ना, इस तरह से याद कर सकते हैं। ये हो जाएगा हमारा चिड़चिड़ा। हो सकता है आपको थोड़ा थोड़ा सा इसमें टाइम लगे, लेकिन अगर एक बार में याद नहीं आता है तो आप इसे आराम से दो या तीन बार देख सकते हैं, ठीक है। मेरी गारंटी कि आपको ये हमेशा हंड्रेड परसेंट याद जरूर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले वर्ड के ऊपर। वर्ड आता है abdicate, A B D I C A T E, abdicate. Abdicate का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है त्यागना या त्याग देना। अब इसे याद करने का तरीका क्या होता है?
अगर हम ए बी को अलग कर दें तो क्या निकल के आएगा हमारा अब, और D I C A T E को अलग कर दें तो हमारा क्या हो जाएगा दिक्कत। डिकेट को अलग कर दिया और अब को अलग कर दिया तो अब क्या, अब दिक्कत। यानी कि अगर हम किसी बात में कहते हैं कि यार अब हमें दिक्कत हो रही है, तो सीधी सी बात है ना, किसी भी चीज़ से अगर हमें कभी दिक्कत होगी तो हम क्या करेंगे, उसे त्याग ही देंगे ना। तो अगर आपको लगता है कि अब दिक्कत हो रही है, अब दिक्कत, अब डिकेट है ना, तो आप उसे त्याग दो। ठीक, सीधी सी बात है कि उसे अगर आपको किसी चीज़ से दिक्कत हो रही है तो आप उसे त्याग दो, है ना। इसलिए इसे याद रखेंगे एब्डिकेट को त्यागना। इसके बाद आता है missive, M I double S I V E, missive. Missive का अर्थ होता है पत्र। अब उस पत्र को याद कैसे रखें? अभी के बाद बताओ मुझे, अगर कोई किसी को मिस करेगा, पहले टाइम पे क्या होता था, अगर कोई किसी को मिस करता तो क्या करते थे, पत्र लिखते थे ना। तो इसी से हम याद रख सकते हैं कि मिसिव का अर्थ होता है पत्र, ठीक है। मैंने देखा है इंटरनेट पर बहुत सारी वीडियोस हैं जिसमें आपको वीडियोस में मिलेगा और आपको याद कराने की ट्रिक मिलेगी, लेकिन वो ट्रिक इतनी काम की नहीं होती। लेकिन ये ट्रिक आपको कभी भी नहीं भूल पाओगे, क्योंकि ये मैंने थोड़ा सा आपको आप ही की जैसे लैंग्वेज में आपको याद कराने की कोशिश की है। क्योंकि देखो मैं स्टूडेंट हूँ तो मुझे पता है यार किस तरीके से याद कर रख सकता है कोई भी इंसान, ठीक है। टीचर का क्या होता है, वो बना के अपना काम खत्म कर दिया, लेकिन हमें ये नहीं करना यार। अगर आप इस वीडियो में आए हो तो आपको फ़ायदा मिलना चाहिए ना, वरना तो वीडियो तो पता नहीं कितनी मिल जाएंगी। अब देखिए इसके बाद नया वर्ड लेते हैं diligent, D I L I G E N T. इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है मेहनती। और ये एक वर्ड मैं बता देता हूँ, ये वर्ड बहुत ज़्यादा पूछा जाता है SSC में, तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है डिलीजेंट। अब इससे हम याद करेंगे कैसे? डिलीजेंट का अर्थ तो हमें पता है कि मेहनती, अब लेकिन इसे याद कैसे रख पाएंगे? तो देखिए अगर हम डी I L I को अलग करें और जी ई एन टी को अलग करें तो क्या होगा, दिल्ली और जेंट, यानी कि दिल्ली के जो जेंट्स हैं, यानी दिल्ली के जो पुरुष हैं यार, वो काफ़ी मेहनती हैं, है ना। दिल्ली के जो पुरुष हैं वो बहुत मेहनती हैं, तो इसी से याद रख सकते हैं दिल्ली जेंट, डिलीजेंट यानी कि मेहनती। आपको अपना हमेशा दिमाग में एक इमेज बनाइए, आप एक दिम, इम, एक दिमाग में इमेज बनाइए कि भाई जो भी हम बोल रहे हैं वो हमारे दिमाग में फंसना चाहिए। भाई हम ये याद रख सकते हैं कि दिल्ली के जो इंसान है ना बहुत मेहनती हैं, जो दिन रात काम करते रहते हैं यार, तो इसलिए हम बनाएंगे इसे दिल्ली डिलीजेंट को मेहनती से याद रख सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा परसीमोनी, ठीक है। परसीमोनी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कंजूस या कंजूसी। अब ये बहुत ज़्यादा SSC में ये भी बहुत पूछा जाता है परसीमोनी। भाई कंजूस एक वर्ड ऐसा है ना, कंजूस के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं एग्जाम में पूछी जाती हैं। कंजूस को तो पता नहीं क्यों लोगों ने इतना पकड़ रखा है उन लोगों ने कि हमेशा कोई ना कोई वर्ड दे सकते हैं, जैसे कि निगार्डलीनेस हुआ, फ्रुगैलिटी हुआ, स्टिंगीनेस हुआ, थ्रिफ्टी हुआ, है ना। ये बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं कि यार कंजूस से तो पूछते ही रहते हैं।
तो इसे याद कैसे रखेंगे? परसीमोनी, देखिए पर्सी को पर्स निकाल लीजिए इसके अंदर से, और मनी मनी यानी कि हमारे जो पर्स में जब मनी ख़त्म, जब यानी कि ख़त्म होने वाली होती है तो क्या करते हैं लोग, आप कंजूसी दिखाते हैं ना। तो मतलब हम जो पर्स होता है ना, हम पर्स में जो मनी रखते हैं तो यार तो बहुत कंजूसी से खर्च करते हैं, तो इसलिए हम इसके लिए याद कर सकते हैं पर्सी मनी। यार अगर आपको इतना भी ध्यान नहीं आएगा ना कि हम इसे खर्च कर सकते हैं, कुछ भी ये नहीं भी ध्यान में आए तो आपको ध्यान आ जाएगा यार पर्स का नाम आ रहा है और मनी का नाम आ रहा है, तो यहाँ पे हम कंजूसी का हम यूज़ कर सकते हैं आराम से। इतना आपने एक बार पढ़ लिया ना या एक बार मेरी वीडियो देख ली तो आपको आराम से दिमाग में फंस जरूर जाएगा, इतना याद रखना। अब इसके बाद वर्ड है हमारा रवीश, R A V I S H, है ना। रवीश का मतलब क्या होता है? मुग्ध करना, यानी कि किसी, आप अपनी बात से किसी को एकदम मुग्ध कर दिया यार उन्होंने बिल्कुल, तो उसे क्या कहेंगे? उसे हो जाएगा हमारा रवीश, R A V I S H। अब इसे याद कैसे करेंगे? देखिए आप रवीश कुमार को तो जानते ही होंगे, जो एन डी टी वी पे आते हैं, आपको अच्छे से याद होगा। तो एन डी टी वी के वो पत्रकार हैं, तो वो यार बात इस तरीके से करते हैं ना कि भाई उनकी बातें सुन के मुग्ध हो जाते हैं, है ना। मतलब उसकी बात अगर सुनेंगे ना हम उनकी, तो हम उनकी बात सुन के एकदम मुग्ध हो जाएंगे यार कि हाँ यार इन्होंने भाई बढ़िया बात कही है। देखो भाई मैं यार किसी की बुराई या किसी की भलाई या मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, हाँ भाई हमें तो टिक ट्रिक से मतलब है, हमें तो ट्रिक बननी चाहिए। अब वो किसी की भलाई हो या बुराई हो, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हमें सिर्फ और सिर्फ याद रखना है। इसके बाद हमारा आता है मोरबिड। मोरबिड आपने ये वर्ड भी बहुत सुना होगा। तो मोरबिड का मतलब क्या होता है? अस्वस्थ या अनहेल्दी। अब इसे याद कैसे रखेंगे? देखो मोर माने क्या होता है? मोर माने होता है ज़्यादा, और बिड, बिड का हम निकाल के लाएंगे बीड़ी। अगर हम ज़्यादा बीड़ी पियेंगे तो क्या हो जाएगा? अगर कोई इंसान ज़्यादा बीड़ी पीता है तो क्या होगा? अस्वस्थ हो जाएगा ना। तो ज़्यादा बीड़ी पीने से अस्वस्थ इंसान हो जाता है, इसलिए हम उसे कहेंगे मोरबिड। मोरबिड यानी कि ज़्यादा बीड़ी। तो ज़्यादा बीड़ी मत पीना, और उससे जो है बीमारी आ जाती है और उससे इंसान अस्वस्थ हो जाता है। हमें तो याद रखना है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। तो मोरबिड से हम इस तरह से याद रख सकते हैं। इसके बाद हमारा आता है एमिटी, A M I T Y, amity. Amity का मतलब क्या होता है? मित्रता, है ना। एमिटी का मतलब होता है मित्रता। अब इसे याद कैसे रखेंगे? देखो भाई जो हमारे राहुल गांधी हैं, ठीक है, राहुल गांधी क्या थे, जब इलेक्शन लड़े थे तो कहाँ से लड़े थे? अमेठी से। अमेठी से जीतते हुए आ रहे थे। तो उन्होंने वहां पे मित्रता का एक भाव रख रखा था ना, तभी तो जीतते हुए आ रहे थे। और जब उन्होंने मित्रता का भाव खत्म कर दिया तो भाई वे हार गए, है ना। <laughs> तो भाई किसी, अगर तुम्हें किसी से मित्रता रखनी है तो भाई वहां पे जो है आपको अपने अच्छे बनाने पड़ेंगे ना विचार विचार। तो एमिटी, एमिटी का मतलब क्या होता है? अमेठी। अगर अमेठी में आपको इलेक्शन लड़ना है तो भाई मित्रता रखनी पड़ेगी, और उन्होंने रखी जब तक तो सही हुआ, जब उन्होंने मित्रता नहीं हटा दी तो वे वहां से हार गए।
इसके बाद आता है हमारा rout, R O U T, rout. Rout का मतलब क्या होता है? राउट का मतलब होता है पराजित होना। तो इसे याद कैसे रखेंगे? राउट का मतलब पराजित होना होता है, लेकिन रात याद रखने का तरीका मैं बताता हूँ। आर से क्या होगा? रैना। आउट से क्या होगा? आउट। यानी कि रैना जब आउट हुआ, टीम इंडिया का मैच चल रहा है और जब रैना आउट हुआ तो क्या हुआ? पूरी टीम हार गई। भाई रैना जो लास्ट एक खिलाड़ी आता है, आपको पता ही है रैना किस नंबर पे आता है, पांचवें छठे नंबर पे आता है। अगर आप इन, थोड़ा सा भी क्रिकेट देखते हैं तो आपको पता होगा पांचवें छठे नंबर पे आता है। तो जब रैना आउट हुआ तो क्या हुआ? भाई रैना पांचवें छठे नंबर पे आया था और रैना से ही उम्मीद थी और वो ही रन आउट हो गया, तो क्या हुआ? पूरी टीम ही हार गई या पराजित हो गई। तो राउट माने क्या होता है? पराजित होना। इसके बाद आता है fortitude, forty F O R T I T U D E. अब फोर्टिट्यूड का, फोर्टिट्यूड का अर्थ क्या होता है? फोर्टिट्यूड का अर्थ होता है साहस। अब साहस को हम याद कैसे रखेंगे फोर्टिट्यूड को? तो फोर्ट माने क्या होता है आपको पता ही होगा, फोर्ट माने किला होता है। हर इंसान जानता है कि फोर्ट माने किला होता है। अब एक बात बताओ, अगर आपके अंदर साहस होगा तभी तो आप कोई किला जीत पाओगे। या कोई कहते नहीं कि हाँ तूने बहुत किले जीत लिए भाई, तूने बड़े किले जीत लिए, कहते हैं ना इस बात को। तो <clears throat> जब आपके अंदर साहस होगा या आपके अंदर हिम्मत होगी तो तभी तो कोई किला जीत पाओगे। तो इसी से हम याद रखेंगे कि फोर्ट माने किला, और किला तभी जीत पाएंगे जब साहस होगा। तो फोर्टिट्यूड, फोर्टिट्यूड माने साहस। अब इसके बाद आता है ग्लूमी। ग्लूमी, ग्लूमी माने क्या होता है? ग्लूमी माने होता है उदास या दुखी, है ना, इसका अर्थ, अर्थ ये होता है। तो इसे याद कैसे रखेंगे? याद रखने का तरीका मैं बता देता हूँ। ग्लूमी, गुलामी। अब गुलामी अर्थ, अर्थ तो मैंने बता दिया दुखी होता है, लेकिन ग्लूमी का जो साउंड निकल के आ रहा है गुलामी से निकल के आ रहा है ना, तो गुलामी से कैसे? भाई एक बात बताओ, अगर आप किसी की गुलामी करोगे तो आप खुश होगे क्या? नहीं होगे ना। तो गुलामी अगर आप करोगे तो आप दुखी होगे या उदास होगे। तो इसलिए हमें याद रखना है गुलामी यानी ग्लूमी, ठीक है। ग्लूमी मतलब उदास या दुखी, गुलामी, अगर किसी की गुलामी करोगे तो आप दुखी रहोगे। तो ये इस तरह से आप याद रख सकते हैं। तो मुझे पता है कि आपको अच्छा लग रहा होगा यार, मुझे पता है, मैंने बहुत मेहनत से लेके आया हूँ मैं ये सब कुछ। तो आप इसे आराम से याद करो। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर दो यार, और चैनल तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यार ऐसे ऐसी मैं बहुत सारी वीडियो लाने वाला हूँ। अभी तो यही है, इसके बाद मैं आपको ईडियम्स की, एंटोनिम synonyms के अलग अलग बना के लेके आऊँगा। अभी तो फिलहाल ये वर्ड मीनिंग जो SSC में बार बार पूछे जाते हैं उनके बारे में लेके आया हूँ। और हाँ, इतना और देखो, आपसे एक बात और बता देता हूँ कि आप ऐसे याद मत करो कि synonyms का सिनोनिम याद कर लिया, एक एक दो दो तीन तीन रट रहे हैं, भाई उससे कोई फ़ायदा नहीं है। देखो <clears throat> आपको वर्ड के अर्थ पता होने चाहिए, आपको उसके एंटोनियम या कुछ इस तरह से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो गुड है, गुड का कोई एक सिनोनिम आपने याद कर लिया, अब याद करने के बाद वो तो आया नहीं, तब क्या करोगे?
है ना। तो आप ऐसे याद मत करो, आप सिर्फ और सिर्फ हिंदी याद रखो उनकी। अगर आपको हिंदी याद आती है तो आप आराम से इसका कर ही सकते हो। मुझे पता है कि आपको जो मैं बता रहा हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। इसके बाद है हमारा word vague, V A G U E, vague. अब बेग का मतलब, मतलब होता है हमारा अस्पष्ट, यानी कि जो साफ दिखाई ना दे। तो अब इसे याद कैसे रखेंगे, इसे कैसे पकड़ेंगे? देखो बेग, बेग को क्या कहते हैं हिंदी में अगर हम देखें तो बेग को क्या कहते हैं, यानी तेजी, है ना। बेग यानी उसकी स्पीड, है ना, बेग ये तो कहेंगे। अब बेग हमारा किसी चीज़ का बेग है, यानी कि कोई चीज़ एक ऐसी है कि जिसका बेग यार बहुत तेज था और वो एकदम तुरंत निकल गई। मतलब कोई एक ट्रेन आई और ट्रेन की बेग इतनी तेज था कि वो एकदम निकल के चली गई, तो हमें कुछ दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा ना, धुंधला धुंधला दिखाई देगा, अस्पष्ट दिखाई देगा। तो इसलिए हम इसे कहेंगे बेग माने अस्पष्ट। और इसकी जो ट्रिक है हमारी, बेग याद रखना है, यानी कि स्पीड, यानी किसी की स्पीड इतनी तेज थी कि हमें कुछ दिखाई नहीं दिया, अस्पष्ट रह गया, है ना। इसके बाद आता है हमारा वर्ड सेल्यूब्रियस। अब सेल्यूब्रियस की स्पेलिंग क्या होती है? S A L U V R I O U S, ठीक है। अब इसे हम याद कैसे रखेंगे? इसका मतलब होता है स्वस्थ, यानी कि हेल्दी। अब इससे याद कैसे रखेंगे? तो एक बात सुनिए, एस ए एल यू यानी कि सल्लू कहते हैं ना, सल्लू भाई। तो जो हमारे सलमान खान हैं वो हेल्थी हैं, आपने देखा हुआ है क्या मस्त बॉडी वॉडी बना रखी है यार उन्होंने एकदम से, है ना। तो वो क्या है, स्वस्थ है, इसलिए तो, तो हम ये याद रखेंगे कि भाई वो बहुत स्वस्थ हैं इस उम्र में आके भी, इसलिए जो है उन्होंने बॉडी वॉडी बना रखी है, है ना, तभी तो, तो इसे याद रखेंगे सेलुब्रियस मतलब स्वस्थ। अब इसके बाद आता है लेबोरियस। भैया अभी सेलुब्रियस पढ़ा, अब इसके बाद आता है लेबोरियस। लेबोरियस की स्पेलिंग क्या होती है? L A B O R I O U S, laborious. इसका मतलब होता है मेहनती। लेबोरियस का मतलब होता है मेहनती। अब इसे याद कैसे रखेंगे, इसका मैं इसकी भी ट्रिक बता देता हूँ। लेबर जो शुरू में आ रहा है L A B O R, भी लेबर माने क्या होता है? लेबर माने मजदूर होता है, है ना। अब जो मजदूर लोग होते हैं वो कितनी मेहनत करते हैं यार, आपको पता ही है, इसलिए हम उन्हें क्या कहते हैं, मेहनती, ठीक है। इसका अर्थ निकल के आता है मेहनती, तो लेबोरियस मेहनती। इसके बाद आता है हमारा M O T L E Y, motley. Motley मतलब रंग बिरंगा, है ना। वह रंग बिरंगे कपड़े जो होते हैं या इस तरह से हम कोई भी चीज़ लगा सकते हैं, कोई चीज़ रंग बिरंगी है तो उसे हम क्या कहेंगे, मोटले। अब इसे याद कैसे रखेंगे, देखो एम ओ टी को अलग करो और एल ई वाई को अलग करो। भाई देखो अलग करने से फ़ायदा में ये होता है ना यार, अगर हम किसी वर्ड को तोड़ लेते हैं तो वो याद अच्छे से उसकी ट्रिक बना लेते हैं। अगर हम और दूसरी भारी दुनिया भर की ट्रिक बना लें तो उससे कोई मतलब नहीं होगा, लेकिन जो वर्ड सामने लिखा हुआ होता है ना उससे ट्रिक बहुत अच्छी बन जाती है। तो एम ओ टी को अलग करो, एल ई वाई को अलग करो, तो मोट और एल ई बाई ले, मोटले यानी कि मत ले, एम ओ टी यानी कि मत, एल ई बाई ले, मत ले। अब मत ले का क्या मतलब है, एक बात बताओ, जब आपको कोई फ्रेंड वगैरह होता है और वो एक रंग बिरंगे से कपड़े ले ले, जिसमें भाई वो ले ले लाल सी पैंट ले ले और येलो सी कुछ इस तरह के शर्ट वर्ट ले ले, मतलब अलग रंग बिरंगे से कपड़े ले ले वो, है ना, तो अब क्या कहोगे? तो ये तो कहोगे यार मत ले यार, बहुत रंग बिरंगा है, है ना, बेकार है यार, मत ले इसे, है ना, यही तो कहोगे। तो इसलिए निकल के आएगा रंग बिरंगा यानी कि मत ले, मोटले मीन्स रंग बिरंगा। इसके बाद आता है हमारा याहू। अब याहू माने क्या होता है भाई? याहू का नाम आपने बहुत सुना होगा, एक सर्च इंजन भी है, है ना, और एक गाना भी है। इसका मतलब होता है, मैं आपको पहले मतलब बता देता हूँ, उसके बाद ट्रिक बताऊंगा। उसका मतलब होता है जंगली। अब याहू का मतलब जंगली। अब इसे याद कैसे रखेंगे? याद रखने का तरीका ये है भाई, आपने एक गाना सुना होगा, याहू चाहे कोई मुझे जंगली कहे, सुना है ना ये गाना? अगर आपने सुना है तो आपका वर्ड भी याद हो गया, यानी कि कोई जंगली कहे, यानी कि जंगली, याहू मीन्स जंगली। इसके बाद आता है mercy, M E R C Y, mercy माने दया या काइंडनेस। तो मर्सी को कैसे याद रखेंगे भाई? एक बात सुनो, जो पहले महर्षि होते थे, महर्षि आपने सुना होगा, महर्षि यानी कि जो हमारे विद्वान लोग होते थे, है ना, वो महर्षि होते थे। तो वो कैसे होते थे? दयालु होते थे यार, उनके अंदर बहुत दया होती थी। भाई महर्षि हैं यार, उन्हें हर चीज़ में दया होती थी, तो इसलिए हम उन्हें क्या कहते थे? महर्षि, यानी उन्हें महर्षि कहते थे। तो क्या करते थे? दयावान होते थे, इसलिए मर्सी मीन्स दया। इसके बाद वर्ड आता है sane, S A N E, sane. Sane माने समझदार। इसे याद करने का क्या तरीका है? सेन, सेन माने सियाना, यानी कि सियाना कहते हैं ना लोग यार, गांव में आपने सुना होगा यार ये बहुत सियाना है, यानी कि ये बहुत समझदार है, मतलब सेन, सेन मीन्स समझदार। इसके बाद आता है हमारा word A S U N D A R, asunder. Asunder means अच्छा, यानी कि अलग, कहते हैं ना अलग यार, मतलब हर ये इंसान अलग है, तो एसुंडर, एसुंडर मतलब इसका, अब इसका मतलब कैसे निकालेंगे यार, याद करने का तरीका भी तो पता होना चाहिए। तो देखो, एक कोई, कोई इंसान है, कोई लड़की या लड़का, कुछ भी समझ लो, वो बहुत सुंदर है, बहुत ज़्यादा सुंदर है, है ना, तो आप क्या कहेंगे? ए सुंदर। इसमें वर्ड में देखो A S U N D R, A सुंदर, ए सुंदर यार बहुत सुंदर है यार। अगर वो सुंदर है तो सीधी सी बात है कि जो लोग आपके सामने है उनसे अलग है, भाई अलग ही होगा तभी तो सुंदर लग रहा है आपको, है ना, बहुत अच्छा प्यारा लग रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि ए सुंदर, यानी कि अगर सुंदर है तो अलग है, यानी कि अपार्ट है ना, सेपरेट, ए सुंदर, इस तरह से हम याद रख सकते हैं। ए सुंदर मतलब अलग। इसके बाद आता है R O T U N D, rotund. Rotund means होता है हमारा गोल मटोल, ठीक है, यानी कि बहुत मोटा या गोल मटोल। अब उसे याद कैसे करेंगे? रोटुंड, रोटुंड का अब निकाल के आते हैं, देखिए इसका एक तरीका।
देखो आर ओ यानी कि रोटी, है ना, टी यू एन डी तोंद, है ना, यानी कि तोंद होती है ना, पेट निकल जाता है, इसका कहते हैं तोंद, है ना। अब देखो भाई, आप आप कहोगे कि यार आर ओ से रोटी कैसे हो गई, भाई रोटी ये थोड़ा सा तो आपको बनाना ही पड़ेगा ना भाई, आप ट्रिक याद कर रहे हो, कोई ऐसा ये तो है नहीं कि इसमें पूरा का पूरा भाई आपको सब कुछ एक मिल जाएगा कि यार नहीं यार ये तो इसका नियम वगैरह लग गए, नियम नहीं लगते ना, अपने तरीके से बनाना पड़ता है। तो देखो आर ओ यानी कि रोटी, टी यू एन डी तोंद, है ना। तो रोटी खा खा के यार तोंद निकल गई, भाई रोटी खा इतनी इतनी रोटी खा ली कि उसकी तोंद निकल गई, यानी कि गोल मटोल हो गया, यानी कि बहुत मोटा हो गया। तो रोटुंड माने गोल मटोल। इसके बाद आता है अगस्त, A U G U S T, अगस्त, आपने सुना ही होगा अगस्त। तो अगस्त माने क्या होता है? अगस्त माने होता है शानदार या भव्य। अब इसे याद कैसे रखेंगे, एक बात बताओ, जब पंद्रह अगस्त आती है तो क्या होता है, हमारा देश स्वतंत्र होता है, आपको पता ही है पंद्रह अगस्त को। तो जो उस पर कार्यक्रम होता है, आपने देखा होगा दिल्ली वगैरह में, वो कैसा होता है भाई, बहुत शानदार होता है ना, बहुत ही ज़्यादा मस्त होता है, भव्य होता है, बहुत बढ़िया होता है, है ना, जो उसका सेलिब्रेशन होता है, है ना। इसलिए अगस्त मीन्स होता है शानदार या भव्य। इसके बाद आता है वर्ड हमारा A G O N Y, agony. Agony means पीड़ा या कष्ट। अब इसे याद कैसे रखेंगे, अब इसे अगर हम इसकी इसका नाम अगर लें ए जी ओ एन वाई, तो इसे क्या कहेंगे, एगोनी। एगोनी मीन्स पीड़ा। अब एगोनी, एगोनी या अग्नि, अग्नि मीन्स आग, है ना। इसका अगर थोड़ा सा देखें तो इसका साउंड ऐसे निकल के आ रहा है, एगोनी या अग्नि, अग्नि करके निकल के आ रहा है ना। तो अग्नि क्या होता है, आग। अग्नि से क्या होगा, पीड़ा या कष्ट, तो उसे हम कहेंगे एगोनी मीन्स पीड़ा। इसके बाद आता है हमारा word S A double B A T I C A L, sabbatical. इसका मतलब होता है अवकाश, यानी कि छुट्टी। अब इसे याद कैसे रखें, तो याद करने का तरीका बहुत सिंपल है इसका, बस आपका दिमाग चलना चाहिए। और आपका दिमाग कैसे चलेगा, इस वीडियो को एक बार देखो, एक बार देखने के बाद दोबारा देखो, और ये जो सारे वर्ड हैं उसे अपनी कॉपी में नोट करो, तब जाके आपका दिमाग चलेगा और आपको एक दो बार प्रैक्टिस करोगे और आपके सारे वर्ड आराम से याद हो जाएंगे। तो अब देखिए इसे कैसे याद करते हैं, एस ए बी इसे लिख लेंगे अलग, सब बी ए टी है ना, बी ए टी आई को लिख लेंगे बी अलग, और इसके बाद लिखेंगे सी ए एल यानी कि कल। अब क्या होगा, सब बातें कल। अगर इसे अलग अलग हम लिखें और लिखने के बाद इसका नाम, इसका प्रोनाउंस करें तो सब बातें कल, इस तरीके से हम कहते हैं। भाई एक बात बताऊं, आपका शनिवार है, शनिवार है, शनिवार के दिन आप स्कूल गए और संडे के दिन रहती है छुट्टी, तो आप क्या कहेंगे, भाई देखो कल संडे है यार, कल आराम से बैठ के बातें करेंगे। तो क्या कहेंगे कि सब बातें कल करेंगे आप, सब बातें कल। कल को क्या है, छुट्टी, तो कल को क्या है, अवकाश, मतलब सब बातें कल मतलब अवकाश।